आज हम बनाएंगे सुपर सॉफ्ट और मुंह में घुल जाने वाले दही वड़े, जो कि सिर्फ एक premix से बनके तैयार हो जाएंगे। Hi everyone, welcome back to my channel. तो आज हम बनाएंगे बिल्कुल जालीदार सुपर soft dahi vada, वो भी dahi vada premix के साथ। तो इस दही वड़े premix से बिना किसी फालतू झंझट के बिल्कुल पाँच से दस मिनट में आपके दही वड़े बनके तैयार हो जाएंगे। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो dahi vada बनाने के लिए सबसे पहले मैंने लिया हुआ है एक cup urad dal और यहाँ पे मैंने लिया है एक चौथाई cup मूंग की दाल और इसे अब हमें जो है अच्छे से वॉश कर लेना है। तो यहाँ पे दाल को हमें सोक नहीं करना, हमें अच्छे से वॉश कर लेना है। आप चाहें तो एक cup moong dal लें और एक चौथाई cup urad dal भी ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इसे अच्छे से पानी से वॉश कर लूँगी ताकि जो भी इसमें गंदगी हो वो निकल जाए। अगर आपकी दाल साफ़ है बिल्कुल तो उसे आप टॉवल से अच्छे से पोंछ के भी ले सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे इसे अच्छे से वॉश कर रही हूँ। तो इसे वॉश करने के बाद इस तरह से एक स्ट्रेनर में हम इसे छान लेंगे। तो इसका सारा पानी हमें निकाल लेना है और इसे इस तरह से दो से तीन बार वॉश कर लेना है। तो यहाँ पे मैं स्ट्रेनर में ही इसे अच्छे से पानी से वॉश कर लूँगी। तो बस दाल अच्छे से वॉश हो चुकी है, इसका सारा पानी हमें ड्रेन आउट कर लेना है और उसके बाद दाल को हमें एक टॉवल के ऊपर इस तरह से फैला के सुखा लेना है। तो मैंने एक टॉवल के ऊपर इसे डाल दिया है और इस तरह से इसे फैला के हम जो है दो से तीन घंटे तक पंखे के नीचे इसे सुखा लेंगे। अगर आपके यहाँ अच्छी धूप आती हो तो इसे एक से दो घंटे की धूप दिखा दें तो ये बहुत ही अच्छे premix बन के तैयार होंगे। तो यहाँ पे मैंने करीब एक घंटे की धूप दिखा दी और एक घंटे इसे पंखे में सुखा लिया है। बहुत ही अच्छी तरह से ये दाल सूख चुकी है, लेकिन फिर भी मैं इसे कढ़ाई में थोड़ा सा गर्म करूँगी ताकि इसका जो थोड़ा बहुत मॉइस्चर हो वो भी निकल जाए। तो यहाँ पे ज़्यादा नहीं, सिर्फ दो मिनट तक मैं इसे गर्म करूँगी कढ़ाई में। अगर आप इसे तीन से चार घंटे की धूप दिखा दें तो आपको कढ़ाई में गर्म करने की इसको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन अगर आप इसे पंखे में सुखाते हैं तो आप इसे कढ़ाई में ज़रूर गर्म कर लें ताकि इसका जो भी मॉइस्चर हो वो निकल जाए। तो दाल को मैंने दो मिनट तक इस तरह से कढ़ाई में गर्म कर लिया है। अब मैं इसको एक टिश्यू पेपर के ऊपर निकाल रही हूँ और इस तरह से हम स्प्रेड कर लेंगे ताकि ये दाल जल्दी से ठंडी हो जाए। यहाँ पे दाल हमारी ठंडी हो चुकी है। तो इसे अब हमें मिक्सर में ग्राइंड करना है और इसका पाउडर बना लेना है। तो यहाँ पे मैं दो शिफ्ट में इसे ग्राइंड करूँगी। तो यहाँ पे आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आप दाल पूरी ठंडी ही मिक्सर के जार में डालें। तो यहाँ पे एक शिफ्ट का इस तरह से मैंने ग्राइंड कर लिया है। तो बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं बनाना है, आपको थोड़ा सा दरदरा पाउडर ही रखना है। तो दूसरे शिफ्ट का भी मैंने ग्राइंड कर लिया है।
तो हमारे दही वड़े का premix तो रेडी है, लेकिन इसमें कुछ और चीज़ें भी हमें ऐड करनी है। तो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक टीस्पून साबुत जीरा, इसी के साथ साथ मैं ऐड कर रही हूँ एक टीस्पून नमक और यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ एक चौथाई टीस्पून हींग। इन सारी चीज़ों को हमें मिक्स कर लेना है। तो हमारा vada premix बन के बिल्कुल तैयार है। इससे आप उत्पम भी बना सकते हैं, चिला भी बना सकते हैं, या फिर आपको कभी जो है पकौड़े बनाने हैं तो पकौड़े भी बना सकते हैं। तो हमारा vada premix बन के बिल्कुल तैयार है। इसे आप किसी एयर टाइट कंटेनर में भर के और फ्रिज में रखें या बाहर रखें, ये एक महीने तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। अब इस vada premix से मैं आधा cup premix निकाल लूँगी ताकि हम इसके वड़े बना सकें। तो यहाँ पे मैं आधा cup premix ले रही हूँ। तो आपको जितने वड़े बनाने हो उसके अकॉर्डिंग premix लें। तो यहाँ पे मैंने हाफ cup premix ले लिया है। इसे मैं एक बोल में डाल रही हूँ। तो अब हम बनाएंगे इसका vada. तो मैंने यहाँ पे लिया हुआ है आधा cup पानी और इसे मैं थोड़ा थोड़ा करके ऐड कर रही हूँ। तो टोटल आधा cup पानी मैंने ऐड कर दिया है। अब यहाँ पे इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे इसे अच्छे से मिक्स करें ताकि कोई भी लम्स इसमें ना रह जाए। अब इसे मैंने मिक्स कर लिया है। अब मैं आपको बैटर की कंसिस्टेंसी दिखाती हूँ। ये देखिए, बिल्कुल परफेक्ट बैटर ये बना है। तो यहाँ पे आपको अगर वड़े तुरंत बनाने हैं तो इसमें थोड़ा सा मीठा सोडा ऐड करें और इसे इंस्टेंट बना लें। मैं यहाँ पे इसे आधे घंटे के लिए कवर करूँगी ताकि ये अच्छे से फूल जाएं। आधे घंटे बाद देखिए ये अच्छे से फूल गए हैं और अब हम विस्कर की हेल्प से इन्हें अच्छे से फेंट लेंगे, क्योंकि जब इनको अच्छे से फेंटेंगे और ये जितने ही फूलेंगे, फ्लफ़ी होंगे, उतने ही हमारे वड़े अच्छे बनेंगे, बिल्कुल सॉफ्ट बनेंगे। तो ये स्टेप बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे मैं एक टीस्पून पानी और ऐड कर रही हूँ क्योंकि मुझे बैटर थोड़ा सा थिक लग रहा था। तो इस तरह से मैं इसे फेंटती जाऊँगी। दो से तीन मिनट में ये ईज़िली फिट जाते हैं, तो आपको ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। अब यहाँ पे देख सकते हैं कितने फ्लफ़ी हो गए हैं, अच्छे से ये फिट गए हैं। तो इन्हें चेक करने का भी तरीका आपको बताती हूँ। अब यहाँ पे देखिए एक बोल में मैंने पानी लिया हुआ है, मैं थोड़ा सा बैटर इसमें डाल रही हूँ तो यहाँ पे देखिए, जैसे ही मैंने थोड़ा सा बैटर इसमें डाला, ये ऊपर फ्लोट करने लगा, मतलब कि तैरने लगा, ये नीचे बिल्कुल भी नहीं जाके बैठा। मतलब ये बहुत ही फ्लफ़ी और बहुत ही लाइट बन चुका है। अब ये वड़े बनाने के लिए पूरी तरह से रेडी है। तो वड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई में oil को गर्म कर लिया है। आप कोई भी oil यूज़ कर सकते हैं जो आप खाते हो। अब यहाँ पे मैंने एक बोल में पानी रखा हुआ है और यहाँ पे है बैटर। तो पानी का हमें क्या करना है, पानी में हमें अच्छे से हाथ को डिप कर लेना है। अब इस तरह से हाथों से वड़े का बैटर निकालें और इसे हमें oil में इसी तरह से छोड़ते चले जाना है। तो ये करना बहुत ही आसान है, कोई बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है इसमें। बस इसी तरह से हाथ में पानी लगाएं और बैटर को oil में छोड़ते चले जाएं। बहुत ही आसानी से ये बन जाते हैं, बिल्कुल भी झंझट नहीं होता इन्हें बनाने में। तो oil का टेम्परेचर पहले मैंने कम रखा था और अभी मैंने फ्लेम को मीडियम पे कर दिया है। तो यहाँ पे बस इसी तरह का टेम्परेचर हमें oil का रखना है। वड़ों को इस तरह से थोड़ा सा अलटते पलटते जाएं और इन्हें इसी तरह से फ्राई कर लें। तो आप देख सकते हैं वड़ों पे कितनी अच्छी जाली बनी है। फ्लेम को मीडियम ही रखना है, हाई पे बिल्कुल भी नहीं करना है। तो वड़ों को इसी तरह से अलटते पलटते हमें फ्राई कर लेना है। और वड़ों के लिए जो दूसरी तैयारी हमें करनी है, चलिए वो देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया हुआ है पानी, तो ये थोड़ा सा गर्म पानी है, इसमें मैं डाल रही हूँ नमक और इसी के साथ साथ हींग। वड़ों को फ्राई करने के बाद हम इसी पानी में उन्हें जो है डिप करेंगे। तो यहाँ पे देखिए वड़े भी हमारे फ्राई हो चुके हैं, तो इसे अब हम निकाल लेंगे। तो वड़े हमारे फ्राई हो चुके हैं, इन्हें अब हमें पानी में डालना है। तो जो हमने हींग और नमक का पानी बना के रखा था उसमें मैंने इसे डिप कर दिया है। इसे करीब 10 मिनट तक हमें पानी में डिप करना है ताकि ये अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो जाए। जैसे आप बाहर के दही वड़े खाते हैं बिल्कुल सॉफ्ट होते हैं, बिल्कुल वैसे ही ये दही वड़े बनेंगे। तो यहाँ पे मैंने दूसरे शिफ्ट के भी डाल लिए हैं, तो दूसरे शिफ्ट के भी वड़े मैं फ्राई कर लूँगी। अब यहाँ पे इसी तरह से इसे अलटते पलटते फ्राई होने देते हैं। अब चलिए हम देख लेते हैं हमारे जो पानी वाले वड़े हैं वो कैसे बने हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए इस तरह से निचोड़ने पे कैसे इनका पानी निकल रहा है। इसी से समझ में आता है कि कितने ज़्यादा स्पॉन्जी बने हैं। तो वड़ों को ज़्यादा स्क्वीज़ ना करें, नहीं तो ये इतने सॉफ्ट होते हैं कि ये तुरंत ही फट जाएंगे। तो इस तरह इसी तरह से बाकी वड़ों को भी मैं स्क्वीज़ कर लूँगी और निकाल लूँगी। तो देख सकते हैं कैसे पानी टपक रहा है इनसे। इससे समझ में आता है कि हमारे वड़े कितने सॉफ्ट बने हैं।
तो मैंने सारे वड़ों का पानी निकाल लिया है। तो अब हम इनसे बनाएंगे दही वड़े। दूसरे शिफ्ट के भी वड़े मैंने पानी में इस तरह से डाल दिए हैं सॉफ्ट होने के लिए। यहाँ पे मैंने लिया हुआ है एक कप दही, इसमें मैं डाल रही हूँ दो टेबलस्पून पिसी हुई चीनी। इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है, क्योंकि चीनी पिसी हुई है इसलिए मेल्ट होने में इसे बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। तो हमारी मीठी दही बन के बिल्कुल तैयार है। अब दही वड़े को बनाने के लिए मैंने मीठी दही, इमली की खट्टी मीठी चटनी और धनिया पुदीना की ग्रीन चटपटी चटनी ले ली है। Green chutney और इमली की खट्टी मीठी चटनी दोनों की ही रेसिपी मेरे चैनल पे अपलोड की हुई है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से जाके चेकआउट कर सकते हैं। अब हम बनाएंगे इंस्टेंट दही वड़े का मसाला। तो इसके लिए मैंने आधा टीस्पून भुने जीरे का पाउडर लिया है और आधा टीस्पून भुने धनिए का पाउडर, इसी के साथ साथ एक चौथाई टीस्पून काली मिर्च और एक टीस्पून मैंने लिया है kashmiri red chilli powder और आधा टीस्पून मैंने लिया है काला नमक, आधा टीस्पून मैंने लिया है chaat masala. इन सबको हमें मिक्स कर लेना है। इंस्टेंट dahi vada masala रेडी है। अब चलिए दही वड़े को सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको वड़े को दिखाती हूँ। जो पानी वाले वड़े हैं वो कितने सॉफ्ट और जालीदार बने हैं, आप देख सकते हैं। तो देखा आपने, इस premix से आप कितने आसानी से वड़े बना सकते हैं। तो अगर ये premix आपके पास रेडी है तो आपका जब भी मन करे आप दही वड़े बनाएं और इंजॉय करें। तो यहाँ पे वड़े को मैं इस तरह से एक प्लेट में असेंबल कर रही हूँ। अब इसके ऊपर से मैं डाल रही हूँ जो हमने मीठी दही बना के रखी थी। ऊपर से हम स्प्रिंकल करेंगे dahi bhalla masala. इसी के साथ साथ मैं डाल दूंगी थोड़ी सी Green chutney और थोड़ी सी इमली की खट्टी मीठी चटनी। अब इन दोनों चटनी को डालने के बाद हम फिर से डालेंगे दही को और ऊपर से फिर से Green chutney डालेंगे हम और थोड़ी सी इमली की खट्टी मीठी चटनी। तो आपको जैसे पसंद हो वैसे इसे सर्व कर सकते हैं। अब फिर से मैं ऊपर से स्प्रिंकल कर रही हूँ dahi vada masala. तो बिल्कुल बढ़िया से दही वड़े हमारे बन के तैयार हैं। तो देखते ही आ रहा है ना मुंह में पानी। और इतने सुपर सॉफ्ट ये दही वड़े बन के तैयार हुए। मैं आपको एक कट करके दिखा रही हूँ। बहुत ही अमेजिंग दही वड़े बन के तैयार हुए हैं। तो अभी होली आ रही है तो आप इस तरह से premix बना के दही वड़े जब चाहें तब तैयार कर सकते हैं। बहुत ही अमेजिंग दही वड़े ये बन के तैयार होते हैं। तो आपको आज की मेरी ये दही वड़े की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और रेसिपी पसंद आई हो तो उसे लाइक भी करिएगा और फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Till then take care and bye bye.